गलत खान पान और लगातार बिगट रही लाइफस्टाइल हमें बिमार बना रही है। का लक्षण हो सकता है। कैसे चले आज की वीडियो में जुआनते हैं। नमस्कार मैं हूँ आप सभी के साथ कृतिका। लोगों में आज कुल डाबेटीज काफी देखने को मिलती है। अब हाल ही में इसे लेकर चौकाने वाले फैक्ट सामने आए है। सबसे खतरनाक बात ये है कि अब इससे युवा और बच्चे जादा प्रभावित हो रही है। जी हाँ, डॉक्टर्स का दावा है कि अगर आपके भी पैरों में से बदबु आती है या जादा पसी ना आता है तो ये हमारे किडिनी डीजीज के लक्षन हो सकते हैं। देखी कई बिमारी आने से पहले हमें इशारा देती हैं, अगर आप इन संकेतों को समझ लेते हैं तो आप गंभीर बिमारीों से बच सकते हैं। लेकिन कई बार इन संकेतों को इग्नोर करना काफी ज़दा खतरनाक हो जाता है। ऐसा ही है डापटीज या किड़नी की समस्या। जब कभी भी आपके पैरों से सिर्के जैसी महकाने लगे तो सावधान हो जाएं। क्योंकि ये डापटीज या किड़नी की बिमारी के संकेत हो सकते हैं। हेल्थ एक्सपर्ट्स की मानी तो पैरों में बहुत जादा पसीना आते रहने की वश्वा से अक्सर सिर्के जैसी दुरगंध आने लगती है ऐसा कई वश्वों से हो सकता है लेकिन इसे अंदेखा करना खतरनाक हो सकता है जिहां टीनेजर्स को हॉर्मोनल चेंजिस की वश्व से बहुत जादा पसीना आने लगता है इतना ही नहीं जो लोग डायबेटीज या फंगल इंफेक्शन जैसी समस्याओं के शिकार होते हैं उनके पसीने में भी सिर्के जैसी महकाने लगती है वहीं अगर किसी को डायबेटीज या थायराइड है तो इस मामले में भी देर में बहुत जादा पसीना आने लगता है वहीं हाइपर हाइड्रोसिस जो की एक खास तरह का स्किन डिसॉडर होता है उसके वजह से भी परिशार लोगों को बहुत जादा मात्रा में पसीना आता है लेकिन सबसे एहम बात यह है कि अगर आपके पैरों में भी बहुत ज इंसल्ट जरूर कर लेना चाहिए फिलाल आज के इस वीडियो में इतना ही और भी ऐसी वीडियो को देखने के लिए आप जुड़ रहे हमारे साथ तब तक के लिए नमस्कार